हेलो दोस्तो डॉक्स एंडॉक्स लवर्स चनल में आपका स्वागत है इस चनल पर आपको डॉक्स एलेटर फुल इंफॉर्मिशन दी जाएगी तो दोस्तो आज हम बात करते हैं दब्वर्ड मोस्ट पॉपॉलर डॉग वी जर्मन शेफर्ड के बारे में तो चलिए शुरू क करते हैं तो दोस्तो बात करते हैं जर्मन सफ़ोट की हिस्ट्री और औरिजिन की दोस्तो इस नशल के कुत्ते सब से पहले यूर्प में बिक्सित कि ये गए थे माना जाता है कि 1859 से पहले एक यूरोपीय हेरिंग कुत्ते से जर्मन सेफ़र्ड कुत्तों की नसलों का जन्म हुआ था उस समय यूरोप में इस नसल के कुत्तों के तीन प्रकार थे बेल्जियम सेफ़र्ड, जर्मन सेफ़र्ड और डच्च सेफ़र्ड 1899 में बॉन इस्टिपनिच नाम के एक व्यक्ति ने एक डुक सो के दोरान अपने कुत्ते को पहला जर्मन सेफ़र्ड कुत्ता गोशित किया था तब से इन कुत्तों को एक नई नसल के रूप में रेजिस्टर किया गया है तो दोस्तों अब बात करते हैं जर्मन सेफ़र्ड डॉक्स के हाट और बेट की तो दोस्तो जर्मन सेफर्ड मेल डॉक की हाइट 24 इंचेज टू 26 इंचेज होती है बहीं कुछ मामलों में इनकी हाइट केमिया जादा भी हो सकती है बहीं बात करने फीमेल जर्मन सेफर्ड की तो इनकी हाइट 22 इंच टू 24 इंचेज होती है बात करने बेट की तो male German Schefford का weight 32-40 kg का होता है और female German Schefford का weight 22 kg to 32 kg होता है दोस्तो अगर बात करने जर्मन सेפर डॉक्स के color की तो ये कई रंगों में पाय जाते हैं इनके मुख्य color होते हैं Red and Black, Black and 10 Jet Black, Black and Silver, Savile & V.A.E. color बहीं कुछ जर्मन सेफर्ड डॉक बहुती रेर कलर के भी पाई जाते हैं जैसे वाइट, लीवर, पांडा, बिलू दोस्तों गर बात करें लिटर साइज की तो फीमेल जर्मन सेफर्ड एक वार में 4-9 बच्चों को जन्म दे सकती है जर्मन सेफर्ड फीमेल 9-12 महीने बाद मावन्य के योगी हो जाती है मगर केसी आई के रूल्स के मताबिक फीमेल जर्मन सेफर्ड की एज मिनिमम्म 18 मन्त होनी चाहिए दोस्तों अगर जर्मन सेफर्ड डॉक्स के टेंपरामेंट की बात करें तो ये बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट, लोयल, अलर्ट, बाजफुल होते हैं इनका सभा अपने मालिक के लिए बहुत ज़्यादा वफदार होता है पर अजनवियों से ये जल्दी घुलते मिलते नहीं है अगर अच्छे से सोसलाइजेसन हो तो ये बहुत ही अच्छे काल डॉक होते हैं लेकिन अच्छी सोसलाइजेसन ना होने पर कई वार ये काफी आकरामग भी हो जाते है दोस्तो बात करने लाइप स्पेंट टाइम पी तो जर्मन सेफल डॉक्स की उम्र तकरीवन 9 यर से 13 यर से तक हो सकती है अच्छे रख रखाओ और अच्छे खान पान पर ये और अधिक समय तक जीवित रह सकते हैं दोस्तो अगर बात करें इंपोर्टेंट फैक्ट की तो ये बहुत ही आग्याकारी बहादर होते हैं ये अपने मालिक की हर बात मानते हैं और बहुत ज्यादा इंटेलियेंट होते हैं ये कोई भी चीज को सिर्फ पांच बार समझाने पर सीख सकते हैं साइध आपको पता ना हो जर्मन ताना सा हिटलर भी इंडॉक्स को बहुत पसंद करता था उसके पास भी एक जर्मन सेफर डॉक्ट था ये दुनिया की मोश्ट पॉपलो डॉक्ट ब्रीड में नमबर दो पर आता है अगर कोई भी फर्स टाइम डॉक्ट अड़क्ट करना चाहे तो भी ये डॉक्ट ब्रीड उसके लिए बहुत ही परफेक्ट है